Hello everyone, welcome to physics corner. तो देखिएगा, आज अपन बात करने जा रहे हैं C S R NET cut off की, ठीक है। तो कट ऑफ है जो किस पे डिपेंड करती है, सबसे पहले इस पे चर्चा अपन करने जाएंगे, ठीक है। तो देखिए बच्चों, कट ऑफ आपके पास पेपर पे डिपेंड करती है, ठीक है। पेपर का लेवल कैसा है उस पे आपके पास कट ऑफ डिपेंड करती है, ठीक है। तो सबसे पहले part A, part B, part C की बात करें तो पार्ट ए आपके पास इजी था, किया जा सकता था, अप्रोक्सीमेट एट क्वेश्चन किए जा सकते थे इसमें, ठीक है। अब पार्ट बी में बात करें तो ये मॉडरेट लेवल का था पेपर पार्ट बी में, और ये भी आपके पास मान सकते हो इजी टू मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट, ठीक है। तो इसमें भी करीब करीब दस क्वेश्चन सही किए जा सकते थे, इसमें करीब करीब दस क्वेश्चन सही किए जा सकते थे, ठीक है। तो ये मान सकते हो कि आपके पास ये थ्री पॉइंट फाइव मार्क्स का था और ये आपके पास कितना मार्क्स का था, फाइव मार्क्स का था। ये थ्री पॉइंट फाइव मार्क्स का था और ये आपके पास कितने का था, एट मार्क्स, टू मार्क्स का था, ठीक है। तो अब देखिए ये हो गए आपके पास एट मल्टीप्लाई टू सिक्सटीन, ठीक है। Three point five, three point five multiply ten तो थर्टी फाइव, और ये आपके पास कितना हो जाएगा, टेन मल्टीप्लाई फाइव यानी फिफ्टी। तो ये अप्रोक्सीमेट कितने मार्क्स हो गए, ये आपके पास अप्रोक्सीमेट मान लो एक सौ एक प्लस मार्क्स, ठीक है। एक सौ एक प्लस मार्क्स हो गए। जब आपके पास एक सौ एक प्लस मार्क्स हो गए, यहाँ पर आपके पास जे आर एफ मिलती है आपको, ठीक है, एक सौ एक प्लस मार्क्स। परंतु कुछ नेगेटिव हो जाए तो नेगेटिव मान लो चालीस नेगेटिव हो गए तो आपके पास क्या हो जाएगा, सिक्सटी वन मार्क्स हो जाएंगे प्लस। तो इस पे, इस पे आपके पास ये नेगेटिव हो गए, इस पे आपके पास एल एस मिल सकती है, ठीक है। किनको किनको आपको जनरल कैटेगरी की अगर बात करें तो अपन आपके पास चालीस नेगेटिव नहीं, थोड़े कम नेगेटिव करो जब आपके पास होगी लगभग ट्वेंटी, ट्वेंटी नेगेटिव करो तो एट्टी वन प्लस पर आपको क्या मिलेगी, जे आर एफ मिल सकती है, ठीक है। तो अब देखो ये आपके पास करना था, पूरा पैटर्न ये था, इसके अकॉर्डिंग अपन को पेपर करना था। तो उसके अकॉर्डिंग आपके पास जो एल एस की कट ऑफ है वो सेवेंटी फोर प्लस जाएगी, जे आर एफ की एट्टी प्लस जाएगी, ठीक है। और आपके पास ई डब्ल्यू एस की सेवेंटी टू प्लस और जे आर एफ की एट्टी सेवेंटी एट प्लस, ठीक है। ओ बी सी की सेवेंटी प्लस, ये सेवेंटी सेवन प्लस, जे आर एफ की ये सिक्सटी फाइव प्लस, ये सिक्सटी सेवन प्लस, ये सिक्सटी टू प्लस, ये सिक्सटी थ्री प्लस, ये आपके पास फिफ्टी प्लस, ये फिफ्टी टू प्लस, ऐसे ही आपके पास कट ऑफ रहने वाली है। और ये आपको अगर ये आप फॉलो करते हो, जैसा कि पेपर का लेवल था, ये फॉलो करते हो तो जे आर एफ इसमें आराम से लिया जा सकता था। जे आर एफ नहीं तो कम से कम L S in general category में आराम से लिया जा सकता था। मैंने कट ऑफ का डिस्कशन किया, एक्सपेक्टेड कट ऑफ यही रहने वाली है, क्योंकि आपके पास इसमें पेपर कितना आपके पास हार्ड आया है उस पर डिपेंड करने वाला था पूरा का पूरा, क्योंकि क्वांटम मैकेनिक्स के क्वेश्चन आए थे, आठ दस क्वेश्चन क्वांटम मैकेनिक्स के आए थे, मैथमेटिकल के भी आए थे और इलेक्ट्रॉनिक्स से भी आए थे। तो मोटा मोटी बात करें तो आपका पेपर का जो लेवल था मॉडरेट लेवल का था और आराम से एल एस या जे आर एफ लिया जा सकता था। उसके अकॉर्डिंग ये कट ऑफ रहेगी जनरल की, ई डब्ल्यू एस की, ओ बी सी की, एस सी की, एस टी की और पी डब्ल्यू की, ठीक है, पी डब्ल्यू डी की, ठीक है। तो ये कट ऑफ ध्यान में रखिएगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाली है। तो ऐसी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you dear student.